गुरु मंगल शुक्र शनि लाएंगे बड़ा बदलाव, बड़ा स्पेशल समय होगा कुंभ राशि वालों के लिए 15 मार्च से लगा करके 14 अप्रैल तक। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी nav gyan jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, मंगल देव और शनि देव का कॉम्बिनेशन बनने वाला है आपकी कुंडली में, और उधर शुक्र का मूवमेंट भी बहुत अच्छा कुंभ राशि वालों के कुंडली में होने वाला है। तो यानी कि आपके लिए बड़े सुंदर समय की शुरुआत है। शनि की साढ़े साती का आप सामना कर रहे हो, लेकिन इस समय आपको समय में सुधार आता हुआ दिखाई पड़ेगा। बेशक शशयोग भी बना हुआ है, लेकिन आप परेशान चल रहे हो अगर, तो मान के चलिए यह समय आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के आने वाला है। सबसे पहले जानते हैं कि प्लेनेटरी पोजीशन क्या है। तो आपकी कुंडली में 14 मार्च से 13 अप्रैल तक का मंगल शनि का कॉम्बिनेशन आपके लग्न में बना रहेगा। हालांकि मंगल का कॉम्बिनेशन तो 22 अप्रैल तक का बना रहेगा, लेकिन यह राशिफल केवल 14 अप्रैल तक का ही है। और शुक्र का भी कॉम्बिनेशन साथ में रहने वाला है 30 मार्च तक। 30 मार्च तक मान के चलिए शनि, मंगल और शुक्र एक साथ रहेंगे आपके लग्न पे। बाद में शुक्र उच्च राशि में अपने प्रवेश कर जाएंगे आपके धन भाव पे। सूर्य, बुध, राहु तीन ग्रह आपके धन भाव पे रहने वाले हैं। उधर गुरु का गोचर यथावत रहने वाला है। यह राशिफल अपने लग्न कुंडली और चंद्र राशि दोनों के अनुसार सुन सकते हैं, उसके अनुसार आप उपाय कर सकते हैं। किंतु यदि आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता है तो ऐसे में आप अपने प्रचलित नाम के अनुसार इस फलादेश को समझिए। अगर आप नौकरी करते हैं तो भैया नौकरी करने वालों के लिए बड़ा सुंदर समय इसलिए शुरू हो गया क्योंकि मंगल देवता आपके लग्न पे विराजमान रहेंगे शनि के साथ, कर्म क्षेत्र के मालिक हैं। तो इस समय नौकरी में आपको उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। सभी आपके उच्चस्थ अधिकारी जितने भी हैं सब आपका सहयोग करेंगे, आगे बढ़ने में आपकी मदद करेंगे। अगर नौकरी नहीं है, प्रयास करोगे तो आपको नौकरी मिल भी जाएगी। इस अवधि में ऐसे सुंदर योग मंगल देवता अकेले बना करके बैठे हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र जबरदस्त तरीके से आपका बढ़ेगा। ये एक पहला प्लस पॉइंट। दूसरी चीज़, सेल्फ का व्यापार कर रहे हो तो ज़बरदस्त फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हो तो अपने पार्टनर पर आंख बंद करके विश्वास मत करिएगा, अन्यथा आप परेशानी में पड़ जाओगे।
अब बात करेंगे विद्यार्थियों की। विद्यार्थी यदि आप हो तो आपके शिक्षा, उच्च शिक्षा में वैसे तो स्थितियाँ अनुकूल हैं, लेकिन थोड़ा श्रम अधिक करना पड़ेगा, क्योंकि बुद्धि का मालिक नीच राशि में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं मन में कन्फ्यूजन की स्थिति उत्पन्न ना हो, इसलिए थोड़ा परिश्रम अधिक करिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। प्रेमी जोड़ों के लिए स्थिति सो सो है, बहुत अच्छी नहीं है, बहुत खराब नहीं है। बात करें वैवाहिक जीवन की तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वैवाहिक जीवन के लिए स्थिति पूरी तरीके से गड़बड़ बनी हुई है। अगर शादीशुदा जिंदगी में पहले से नोकझोंक चल रही है तो वो बढ़ेगी, अगर नोकझोंक नहीं चल रही है तो भी इस समय को आपको संभल करके कर, काटना होगा, क्योंकि शनि मंगल की दोनों की दृष्टि सातवें भाव पे पड़ रही है, तो कहीं ना कहीं जब दो अलगाववादी ग्रह एक साथ दृष्टि डाल दें जिस भाव पे, तो उस भाव से संबंधित फलों में कमी कर देते हैं, कलह का वातावरण उत्पन्न कर देते हैं। अगर शादीशुदा जिंदगी में खराबी उत्पन्न होने लगे तो ओम आदित्याय नमः या ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करके आप अपनी समस्या को दूर कर सकते हो। यात्रा अगर करना चाहते हो तो आप यात्राएं करिए, यात्राओं के सुखद अवसर प्राप्त होंगे, सुखद योग बने हुए हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अगर वीडियो अच्छा लगा करे तो कमेंट बॉक्स में भैया अपने इष्ट देवता का नाम जरूर लिख दिया करिए, वीडियो को लाइक कर दिया करिए। अब बात करेंगे उन व्यक्तियों की जो लोग भाग्य पर आश्रित हैं, तो आपके लिए खुशखबरी है कि भाग्येश आपके शुरुआत में लग्न पर बैठे हैं और भाग्य भाव पर गुरु की सीधे सातवें दृष्टि पड़ रही है, तो इस अवधि में सभी कुंभ लग्न और कुंभ राशि वालों का भाग्य बहुत ज़बरदस्त तरीके से साथ देता रहेगा, दैवी कृपा बनी रहेगी, इसका आपको लाभ मिलेगा। उसके बाद भाग्य का मालिक उच्च का होकर के बैठ जाएगा तो वाणी में मधुरता उत्पन्न कर देगा, अपनों का सहयोग मिलने लगेगा, परिवार का साथ मिलने लगेगा। इसके बाद बात करें कि स्वास्थ्य आपका कैसा रहने वाला है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि शनि देवता उदित हो चुके हैं, सेनापति के साथ विराजमान हैं, तो दुष्प्रभाव से भी आप बचे रहेंगे। और वहीं पर अगर आपको मानसिक अशांति बहुत ज़्यादा थी तो वो समाप्त होते हुए दिखाई पड़ेगी। स्वास्थ्य इस अवधि में आपका बढ़िया दिखाई पड़ेगा। जो लोग शादी करना चाहते हैं उनके लिए अवसर सुखद बने हुए हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर शादी करना चाहते हो, विवाह के योग्य आयु है, तो गुरु के मंत्रों का आप जप करिए कम से कम 108 बार, अन्यथा शादी के रिश्ते आएंगे तो ज़रूर, लेकिन कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न होते हुए आपको दिखाई पड़ेगी। शेयर सट्टे से जुड़े लोगों के लिए खुशखबरी है कि आपको समुचित मात्रा में लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा, चाहे लंबे समय के लिए निवेश करते हो या शॉर्ट टर्म के लिए। जो लोग मकान, वाहन, भूमि, भवन आदि की खरीदारी करना चाहते हैं, सुखद योग बने हुए हैं। आपको मकान की, भूमि की, गाड़ी, घोड़ा आदि की प्राप्ति होने के योग पूरे तरीके से शुक्र देवता बनाए हुए हैं और लगभग यह योग आपकी कुंडली में जो तारीख मैंने पीछे बताई है उस तारीख तक बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। अंत में बात करें कि आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, तो भैया आपकी कुंडली में इच्छा पूर्ति का मालिक अपने ही घर पे दृष्टि डाल रहा है। धन भाव पर शुरुआत में नीच के बुध बैठे हैं, लेकिन 30 तारीख से आर्थिक स्थिति में ज़बरदस्त उछाल आता हुआ दिखाई पड़ेगा। कल्पना से अधिक आप बचत कर पाओगे। शुरुआत में पैसा आएगा लेकिन बचने में मुश्किल होगी, लेकिन 30 मार्च से पैसा आपका बचने भी लगेगा और कहीं ना कहीं परिवार का ज़बरदस्त तरीके से सहयोग मिलेगा, क्योंकि उस समय नीच भंग योग भी बनेगा और उधर भाग्य का मालिक दैवी कृपा बना देगा और भी ज़बरदस्त तरीके से, तो उसका लाभ आपको कहीं ना कहीं मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा। यानी कि भाग्येश बैठेगा उच्च राशि में, गुरु की राशि में, और गुरु की दृष्टि रहेगी भाग्य भाव पर भाग्येश की राशि में, तो दोनों ग्रह एक तरीके का परिवर्तन योग बनाएंगे, तो उससे आपको ज़बरदस्त तरीके से बेनिफिशियल रिजल्ट मिलते हुए दिखाई पड़ेंगे। कोई नया काम कारोबार अगर शुरू करना चाहते हो तो आपको चाहिए 30 मार्च के बाद शुरू करिए, इससे स्थिति और भी ज़्यादा अच्छी बनते हुए दिखाई पड़ेंगी। ओवरऑल समय की चाल बहुत बढ़िया है। वैवाहिक जीवन को अगर छोड़ दें तो कोई खास दुष्प्रभाव पड़ता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है। सभी क्षेत्रों में आप विजय हासिल करोगे। उपाय करिएगा, एक बार बजरंग बाण का पाठ कर लीजिएगा और साथ ही साथ शनिवार शनिवार शनि मंदिर में जाकर के एक सरसों के तेल का दीपक जला दीजिएगा। इससे स्थिति और भी अच्छी होते हुए दिखाई पड़ेगी। कल मिलेंगे। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।